Hello friends, welcome to EduACS Your Education Mentor. Friends, बात करते हैं फिर से आयुष यूपी काउंसलिंग की। फ्रेंड्स, यूपी का जो है मॉपअप राउंड जो है वो इन प्रोसेस है, नाइनटीन ऑफ फेब जो है इसकी लास्ट डेट है। बट सेकेंड राउंड में जो है बहुत सारे नाटकीय चीज़ हुए थे, आपको भी पता है कि चॉइस फिलिंग में, रजिस्ट्रेशन में, फिर एलोकेशन में, और बहुत सारे कॉलेजों का जो है वो अप्रूवल वो रिजेक्ट कर दिया गया था। तो उसके कारण जो है काउंसलिंग में बहुत सारे बच्चों को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। तो उसी के रिगार्डिंग फ्रेंड्स एक नोटिस आई है, ये नोटिस आपके सामने आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। उसमें थर्टीन कॉलेजों जो है वो पिटिशनर्स थे जिन्होंने वो पिटिशन दायर किया था कि हमें भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने दिया जाए। चॉइस फिलिंग से पहले उनको परमिशन दे दिया गया, हालांकि वो जो है एक तरह से इंटरिम रिलीफ था, yes you can participate in second round, but उनका जो फाइनल अप्रूवल था वो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष से नहीं आया था। तो इसीलिए जब आ, सीट एलोकेशन हो गया था उसके बाद इन सारे कॉलेजों को निरस्त कर दिया गया था। तो जिन बच्चों को ये सारे कॉलेज अलॉट हो गए थे उन्हें एक नोटिस दे दी गई थी कि अगर आपको जो थर्टीन कॉलेजों का नाम लिस्ट में था, अगर वो सारे कॉलेज आपको अलॉट हुए हैं तो आप काउंसलिंग वेन्यू पे ना जाएं। बट फ्रेंड्स एक नई नोटिस आ गई है, तो जिन बच्चों को इस लिस्ट में मैं आपको नाम दिखा रहा हूँ कॉलेज का, ये सारे कॉलेज अगर आपको अलॉट हुए हैं तो अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो दुविधा की स्थिति में थे कि क्या करें क्या ना करें। तो फाइनल डिसीजन आ गया फ्रेंड्स। अगर आपको इस लिस्ट में नौ कॉलेजों का नाम है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर इन सारे कॉलेजों में से आपको कोई भी कॉलेज अलॉट हुआ है तो आप फ्रेंड्स काउंसलिंग के लिए जा सकते हैं। आप यहाँ पे ये नोटिस देख रहे होंगे फ्रेंड्स, इस नोटिस में लिखा हुआ है फ्रेंड्स कि अगर इनमें से कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है तो 18 तारीख को आप काउंसलिंग वेन्यू जो आपका लखनऊ में है, गवर्नमेंट होम्योपैथिक कॉलेज, आप वहाँ पे जाए, अपने सारे जितने भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है उसको वेरीफाई कराएं। अगर आपने डीडी बनवा लिया है तो चिंता की कोई बात नहीं है, आपको डीडी बनवाने की ज़रूरत नहीं है, आप वही डीडी ले जा सकते हैं। बट अगर आपने नहीं बनवाया है तो आपके पास फ्रेंड्स दो दिन का टाइम है, आज और कल, तो आप दो दिन डीडी बनवा लीजिए, अठारह तारीख को काउंसलिंग वेन्यू पे पहुंच जाइए। और इन नौ कॉलेजों में से कोई भी कॉलेज अलॉट होता है तो आप जा सकते हैं काउंसलिंग वेन्यू में फ्रेंड्स। और चार कॉलेज अभी भी बचे हुए हैं फ्रेंड्स, मेरे ख्याल से मॉपअप राउंड ख़त्म होते होते या फिर उससे पहले जो है उन कॉलेजों को भी परमिशन मिलने के चांसेस हैं। तो बहुत सारी सीटें बढ़ने वाली है फ्रेंड्स मॉपअप राउंड में भी, तो ये एक बहुत ही अच्छा और गोल्डन चांस है। तो जिन बच्चों को ये कॉलेज अलॉट हुए फ्रेंड्स, अठारह तारीख लास्ट डेट है, आप अठारह को जाके, सॉरी अठारह लास्ट डेट नहीं है, मतलब अठारह एक इकलौता डेट है, तो अठारह को ही आप जाके काउंसलिंग वेन्यू में अपना काउंसलिंग करा सकते हैं friends. So this is all for today guys, thank you.